समझदार व्यक्ति कौन है जो किसी और को ठोकर खाता हुआ देखे और खुद संभल जाए, तो वही व्यक्ति जीवन में आगे बढ़ सकता है। लेकिन फिर भी ठोकर खा के भी अगर संभल गए तो भी चल जाएगा, परंतु जो व्यक्ति एक ही पत्थर से दो बार ठोकर खाए वो महापुरुष कहलाता है। तो वृषभ राशि वाले लोगों को किसी और की गलतियों से सीखना चाहिए। देखिएगा, यही शब्द वृषभ राशि वाले लोगों के लिए जून 2023 के महीने में सफलता का गुरु मंत्र बनेंगे। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ suresh shrimali और आप देख रहे हैं वृषभ राशि जून 2023 राशि पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप फिलहाल मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो मैं 21 मई को पुणे हूं, 26 मई मुंबई, 27 28 मई दुबई और 29 मई को दिल्ली रहूंगा। 8 से लेकर 30 जून तक मैं यूएस, कनाडा, यूके की यात्रा पर रहूंगा। डिटेल आपको नीचे दिख रही है। वृषभ राशि वाले लोगों के राशिफल में आज सबसे पहले हम बात करेंगे कौन सी जो ग्रहों की पोजीशन है जो बदल रही है, कौन सी डेट पर आपको अलर्ट रहना चाहिए, कौन सी आपके लिए शुभ डेट है। बाद में business and wealth, job and profession, family life, love life और रिलेशनशिप की बात करेंगे, स्टूडेंट और लर्नर की बात करेंगे, सेहत और ट्रैवल प्लान की बात करने के बाद यादगार और शानदार जून कैसे बने इसके होंगे विशेष उपाय। लेकिन शुरुआत ग्रहों के परिवर्तन से। देखिए, सबसे पहले 7 जून से बुध आपकी राशि वृषभ राशि में आ जाएंगे। 15 जून से सूर्य सेकंड हाउस मिथुन राशि में रहेंगे। 17 जून से शनि टेंथ हाउस में रहेंगे कुंभ राशि में, लेकिन अब वो वक्री हो जाएंगे। फिर देखिए 20 जून से बुध अस्त हो जाएंगे। 24 जून से बुध वापस सेकंड हाउस में मिथुन राशि में आ जाएंगे, यानी वृषभ से निकल के मिथुन में आ जाएंगे। मेरे प्रिय साथियों, महीने में 2-4 दिन आप कभी भी नोट कर लीजिएगा, बहुत निराशावादी होते हैं, टेंशन, डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन देते हैं, काम बनते नहीं बल्कि बनते काम बिगड़ जाते हैं। ऐसी अवस्था तब आती है जब वृषभ राशि से चंद्रमा, जो कि मन और मस्तिष्क के स्वामी हैं, वो जब चौथे, आठवें, बारहवें जाते हैं तब तकलीफ देते हैं। इसी करीब में 5 और 6 जून को आठवें, 13, 14, 15 जून को बारहवें और 23, 24, 25 जून को चौथे रहेंगे। अब मेरे पास शुभ योगों से बनने वाली शुभ डेट्स भी है। 1, 2, 7, 8, 13, 14, 15 और 16, 21, 22, 28, 29 जून को चंद्रमा और गुरु का केंद्र का संबंध बनाएगा महान गज के योग। 21, 22 जून को थर्ड हाउस में चंद्र मंगल का महालक्ष्मी योग। 7 से 14 जून तक आपकी राशि में और 24 जून से सेकंड हाउस में सूर्य बुध का बुधादित्य योग रहेगा। ग्रहों के साथ साथ देवी देवता भी आपको बड़ा आशीर्वाद देंगे। 5 जून को पर्यावरण दिवस, 19 जून से गुप्त नवरात्र प्रारंभ होंगे और 29 जून देवशयनी एकादशी है। आइए बिजनेस एंड वेल्थ से शुरुआत करते हैं।
देखिए, सात से तेईस जून तक बुध आपकी सातवीं दृष्टि से सेवंथ हाउस जो कि बिज़नेस हाउस को देखेंगे। इस व्यवहार में आपको कुशल वक्तव्य देना होगा, कुशल वक्ता बनना होगा और मार्केटिंग, सेल्स, परचेज के गुण आपके अंदर आएँगे। विवेक दिखाएँगे तो बिज़नेस में आपको लाभ मिलेगा और बिज़नेस पार्टनर का सेंस ऑफ़ ह्यूमर इस समय आपको अच्छा लगेगा। शनि शनि की दसवीं दृष्टि बिज़नेस हाउस पर होने से जून के महीने में बिज़नेस पार्टनर की मदद बिज़नेस में बेहतर परिणाम देगी, परंतु शनि वक्री हो जाएँगे तो वक्री का मतलब पीछे जाना, तो आपको खुद पीछे जाकर देखना है कौन कौन से आपने गलतियाँ की है, उसे सबक सीखना चाहिए। सत्रह जून से पहले नया स्टार्टअप शुरू करने के लिए समय आपका साथ दे रहा है और सत्रह जून के बाद नया बिज़नेस आप शुरू कर भी सकते हैं। सात से चौदह जून तक आपकी राशि में सूर्य बुध का बुधादित्य योग आपको इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज़ देंगे, लीगल अवेयरनेस देंगे, मैनेजमेंट प्लानिंग ऑर्गेनाइज बेहतर होगा, फाइनेंशियल कंडीशन बेहतर होगी, बिज़नेस में बौद्धिक बिज़नेस में बौद्धिक कार्यकुशलता और सजगता, सही कैलकुलेशन, सही प्लानिंग, सही मोडस ऑपरेंडी आपको इस महीने में कई तरह की तकलीफों से बाहर निकाल देंगे। हालाँकि मंगल का सेवंथ हाउस से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे एनर्जी लेवल शानदार रहेगा। बिज़नेस में ऊर्जा के साथ जोश और गवर्नमेंट सेक्टर से आपको लाभ मिल सकते हैं। नए ऑर्डर, नए ठेके, टेंडर पर काम करेंगे। बिज़नेस का विस्तार दूसरे शहर, राज्य या देश में भी किया जा सकता है। इसके लिए आपको कमर कस के तैयार रहना चाहिए। जहाँ तक फाइनेंस की बात है तो कहीं न कहीं से पैसा आ जाएगा और पैसे से पैसे कमाने का अवसर ज़रूर मिलेंगे। बात करते हैं जॉब एंड प्रोफेशन की। सबसे पहले देखिए, टेंथ हाउस में शश योग रहेंगे, लेकिन शनि बाद में वक्री हो जाएँगे, जिससे जून में आप पर कार्यभार की अधिकता, नई ज़िम्मेदारी आपको मिलने वाली है। शुभ कार्यों को समय पर पूरा करने के लिए एक से अधिक बार भाग दौड़ करनी पड़ सकती है। स्मार्ट वर्क ज़रूर करेंगे तो काम को बांट कर काम किया जा सकता है। पंद्रह जून से सूर्य का टेंथ हाउस से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे मैनेजमेंट, लॉ और आईटी प्रोफेशनल लोगों को एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा करने और अपनी योग्यता का निखार करने से आपको सराहना मिलेगी, पीठ पीछे आपको तारीफ़ भी मिलेगी और बहुत सारे महत्वपूर्ण काम ऑफ़िस में करके आप मान सम्मान कमाएँगे। मंगल की आठवीं दृष्टि कर्म स्थान पर होने से वर्क प्लेस में काम पूरा करने को आप इग्नोर मत करिए, विवादित बातों को तूल मत दीजिए। नीच का मंगल आपको अहंकारी बनाएगा। बहस में लीगल कॉम्प्लिकेशन और झूठे लांछन आरोप लगवा सकता है। जो मान सम्मान मैंने आपको पहले कहा था मिलेगा, उसमें आप ही कुछ सेंधमारी करने वाले हैं। केतु की पांचवी दृष्टि टेंथ हाउस पर होने से इनोवेशन, क्रिएशन और कहीं कहीं आपकी रुचि बहुत अच्छे काम में रहेगी। बस आपको यह काम करना है कि आप अपनी छवि को निखारने के लिए झूठे पड़पंच में न पड़े। अच्छा रिसर्च और देन डेवलपमेंट करिए। यह महीना आपका जॉब चेंज करने के बजाय अपने अंदर और एनवायरनमेंट में चेंज लाइए। आइए अब आगे बढ़ने से पहले एक मंथली वास्तु टिप जान लेते हैं। अपने घर के दक्षिण पूर्व में लाल घोड़ों का जोड़ा रखने और उत्तर दिशा में हरे प्लांट लगाने से धन का आगमन, घर में सुख, शांति और पॉजिटिव वाइब्स आती है। बात करते हैं फैमिली लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की।
गुरु का सेवंथ हाउस से षडाष्टक दोष, जिससे लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर में आपको कमी महसूस होगी। घर से दूर जाना पड़ सकता है, पार्टनर से दूर जाना पड़ सकता है, परिवार के शुभ कार्यों में कहीं के विघ्न आने वाले हैं। शनि भी वक्री होने वाले, शनि की दसवीं दृष्टि सेवंथ हाउस पर होने से आपका लाइफ पार्टनर पारिवारिक विषयों में रुचि कम लेंगे। घर में झगड़ा फसाद का वातावरण बनने वाला है। जीवन साथी को नाराज न करें, बल्कि ट्रैवल करिए। गर्मी की छुट्टियां हैं, कहीं कहीं परिवार साथ जाने के मौके मिलेंगे, लेकिन इसके लिए प्लान करना पड़ेगा। शुक्र का सेवंथ हाउस से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे पारिवारिक यात्रा में सावधानी बरत रहे बढ़ते हैं। और शुक्र मंगल के साथ है, लव लाइफ में समय अगर निकाल लिया और हाँ में हाँ मिलाया, चेहरे पर मुस्कुराहट, जुबान में अच्छे शब्द और हाथ में अच्छा गिफ्ट रहा तो आनंददायक समय बीत सकता है। छोटी छोटी बातों को नजरअंदाज करना ही पड़ेगा, वरना चांडाल दोष और जड़त्व दोष कहीं न कहीं आपको बुरी तकलीफों में डाल सकते हैं। इसलिए आपको इसको मैनेज और ऑर्गेनाइज करना होगा। हाँ, बच्चों की तरफ से आपको बड़ा अच्छा सपोर्ट और लाभ मिलने वाला है। बात करते हैं स्टूडेंट और लर्नर की। यहां पर देखिए, स्टूडेंट और लर्नर की बात करें तो सात से लेकर तेईस जून तक बुध का पंचम भाव पढ़ाई के घर से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे एजुकेशन में मां बाबूजी का फुल सपोर्ट मिलेगा। सूर्य बुध के साथ है, इसलिए दिमाग बहुत अच्छा चलेगा और भविष्य की योजना बनाने में कहीं न कहीं आपको मदद मिलेगी। मंगल का पंचम भाव यानी पढ़ाई के घर से पराक्रम और लाभ का संबंध है, जिससे जो स्टैंड जो स्टूडेंट आईटी के या मेडिकल क्षेत्र से जुड़े हुए लोग हैं, उनके प्रयास आपका मनोबल बढ़ाएंगे। लेकिन कहीं ना कहीं मनोरंजन, सोशल मीडिया, प्यार, इश्क और मोहब्बत, इसको एक लिमिट तक समय दीजिए, वरना आप बहुत इंपॉर्टेंट चीज से चूक जाएंगे। पंद्रह जून से सूर्य का पढ़ाई के घर से चार दस का संबंध रहेगा, जिसमें आत्मसम्मान और विश्वास बढ़ेगा और आपको ये सेटिस्फैक्शन मिल जाएगा कि आपने जो चाहा है वो अब आपका काम हो रहा है। तो बात करते हैं सेहत और ट्रैवल प्लान की। दो बार पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में यात्राएं करने का अवसर मिलेंगे। आंखों में तकलीफ, हड्डियों की तकलीफ, इंटेस्टाइन की तकलीफ, पैनक्रियाज की तकलीफ, डायबिटिक और हार्ट के मरीज के लिए दिन अच्छा नहीं है, इसलिए बहुत ध्यान आपको रखना पड़ेगा। अब आइए जून महीने में भूलकर भी क्या नहीं करें, पहले ये जान लेते हैं। किसी को भी किसी प्रकार की गलत कमिटमेंट न करें। यदि आसानी से पॉसिबल हो सके तो शनिवार के दिन किसी यात्रा पर निकलने से बचिए। आइए अब विशेष उपाय की बात करते हैं। सबसे पहले तो पांच जून को पर्यावरण दिवस पर महादेव के मंदिर में आपको बिल्व पत्र का पौधा लगाना है। किसी उचित स्थान पर बिल्व पत्र का पौधा भी लगाया जा सकता है। शमी का पौधा लगाना शनि मंदिर के आसपास, पीपल का वृक्ष या पीपल और बड़ का पौधा लगाना शुभ रहता है। इसके अलावा खूब हरियाली के लिए प्लांटेशन आसपास करिए, सोशल काम भी है।
19 जून गुप्त नवरात्र प्रारंभ हो रहे हैं। इस दिन घर की सुख शांति और ऑफिस की सुख शांति के लिए महागौरी स्वरूप की उपासना करते हुए ओम श्रीम क्लीम ह्रीम वरदात्ये नमः मंत्र की एक माला जाप करें और साथ ही अनमैरिड लोगों को, जो कन्या है या पुरुष है, उनको वर और वधु की प्राप्ति होगी। उनतीस जून देवशयनी एकादशी पर जिन लोगों को पढ़ाई में, जॉब में, बिजनेस में समस्या आ रही है, उन लोगों को इस दिन विद्या यंत्र और सर्वतोभद्र यंत्र को भगवान विष्णु जी के चरणों में रखकर उनकी विधिवत पूजा करें और ऐसा करने से आपका मन एकाग्र होगा और आपका मन कर्म और पढ़ाई में लगेगा। इतना ही नहीं, अगर आप उच्च शिक्षा या जॉब के लिए विदेश के लिए, जॉब और बिजनेस के लिए विदेश जाना चाहते हैं तो आपको उसमें सफलता जरूर मिलेगी। मेरे प्रिय वृषभ राशि वाले दर्शकों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस या अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी भी हासिल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।